औग्णि 65 मा थेल भारत पाकिस्तान ना युद मा भारत द्वारा पाकिस्तानने दूर चाढता टा करी हराविदीधा था तेवा औग्णि 65 ना युद नी सुवर्ण जयान्तिनी उझवणी हालना तबक्के करवा मा आविरही छे भूज आर्मी केंपस मा योजायलेक समारंप मा विरांग नाओ अने सैनेना जवानोनु बहुमान करवामा आयो हतु हाकारे करमनी शरुवात प्रसंगे आर्मीना ब्रिगेडियर्स वी वशिष्च द्वारा प्रासंगीक प्रवचन मा जनावी हतु कि कोई पन युद अने लड़ाई प्रजाना सवकार्वीना जीत्वी कप्री बनी जती होई छे तेम कई कचनी विरांग नाओ ए ओगणी सो पांसचना युद माजे वीर्ता दाख्वी छे ते खुब मोटो सवकार रहो छे सैने ना जवानोंने विरांग नाओनी वीर्ता ने बहुम्मुली गणावी हती आप्रसंगे माजी सैनी को अने विरांग नाओनों सन्मान करवामा आयो हतु जिमाकच जिलाना कलेक्टर स्वी महेंदर पटेल जिलावीका सथिकारे स्वी सीजे पटेल भूजना धारसबर से निमाँ बें आचार्य आर्मी ना अधिकार्यों ज्वारा मोमेंटों माजी सैनी को अने वीरांग नाओने अरपन करवामा आवी हता आप्रसंगे आर्मी ना अधिकार्यों कर्मचार्यों सैथ पूर्व सैनी को मोटी संक्षा मा उपस्तित रही ओगनी सो पांसचना यूद्मा विजैनी अने सैनी को और वीरंगनावनी बाहद दूरी नी प्रसंसा करी उजवनी करवामा आभी हथी मेरा नाब है करनल स. अ कुलकर्णी अभी हमाई 65 वार में था और मेरा संदेश बाकिलंग को यह है कि आप सब लोग मिल करके यह पचासवी साल जो इसे जाहिए होता है कि आप लोगों में फौजी लोगों के लिए कितना श्रद्धा है और इसना आप इज़त करते हो हमारा रिक्वेस्ट तो यही है कि आप आगले वाले आने वाले पीडियों के लिए इतना श्रद्धा करके उन्हें एंकुरेजमेंट दे उन्हों देखबाल कर ले 65 के लड़ाई जो थी अच्छी थी लड़ाई और अलग-अलग सेक्टरों में अलग-अलग दिनों में हुआ था हर एक सेक्टर का अलग-अलग किसंती रिजल्ट आये वाट आखरी में यही हुआ कि पाकिस्तानी को भाग जाना पड़ा ताकि इंडियन फोर्ज बहुत स्ट पॉण के लिए और आप लोगों के लिए एक बढ़ गया कोशित करके इसको रिकॉर्ड करना चाहते हो देखना चाहते ओ다 पृछिसें से बहुत कुशी हैं और उनको हर जगह पे मूतोर जवाब दिया जो बहुत हेवी कैजिल्टी जाला और चोटी लड़ाई में बाद में सम्झोता किया लोगोंने सीस्वायर हो गया कटब होगी लड़ाई हमने मैं स्टाफ ऑफिसर इंटेलिजेंस का उसर पर मैं हमेशा आगे जाके खबर लेता थ दो तीन जगह हमारी खुद मुडवेड होगी उनके साथ में पर है कि हम बचके आगे उसमें से निकले गोजी नहीं लगी किसे नगा उंचा मस बहुत उंचा मस करने बड़े लाज़बाब शिपाई है और लड़ाई करने की हिम्मत है